ओके सो आज मैं बात करने वाला हूँ एक cult classic science fiction movie के बारे में। इसका नेम है blade runner. ये रिलीज़ हुई थी नाइनटीन एटी टू में। हाँ, माना बहुत ओल्ड है, बट मेरा इसको एक्सप्लेन करने का एक रीज़न है, क्योंकि फिर मैं इसके सेकंड पार्ट को एक्सप्लेन करूंगा, blade runner two thousand forty nine, जो कोई चुन्नू मुन्नू टाइम पीरियड नहीं बल्कि पूरे पैंतीस साल बाद रिलीज हुई जाके दो हज़ार सत्रह में। और सेकंड पार्ट लिटरली बहुत औसम है उसके स्टोरी और उसके वी एफ एक्स को लेके। और एक्चुअली दोनों मूवी ऐसी हैं कि अगर इनको नहीं देखा तो आप ये नहीं बोल सकते that I am a sci fi junkie और मेरी रगों में साइंस फिक्शन दौड़ता है। लेकिन अगर मूवी नहीं देखी तो कोई बात नहीं, मेरी पूरी वीडियो देख लेना, विन विन सिचुएशन हम दोनों के लिए, मज़ा आएगा पक्का, क्योंकि स्टोरी काफ़ी अच्छी है। खैर, अगर आप इस चैनल पे गलती से फर्स्ट टाइम आ गए हो तो अपनी गलतियों को सुधारो यार, सब्सक्राइब करके जाओ ताकि दोबारा आपको मुझे ढूंढना ना पड़े। So let's start and you all just have to sit down, keep calm and listen to me. तो सबसे पहले कुछ चीज़ें बताता हूँ जो इंपॉर्टेंट हैं। सो मूवी सेट है लॉस एंजलिस में और एक्चुअली फ्यूचरिस्टिक मूवी है, तो ये फ्यूचर पे बेस्ड है। मूवी की टाइमलाइन होती है ईयर टू थाउजेंड नाइनटीन। भूलना मत, ये मूवी रिलीज हुई थी ईयर नाइनटीन एटी टू में। सो दो हज़ार उन्नीस उनके लिए काफ़ी ज़्यादा फ्यूचर था, बट फिलहाल मीन टाइम में हम उसको क्रॉस कर चुके हैं। हाँ हाँ। और मूवी के इस टाइम की टेक्नोलॉजी जो होती है वो बहुत ज़्यादा हाई फाई हो गई होती है, मतलब बहुत ज़्यादा। हवा में उड़ती हुई कार्स, जहर ढाती हुई सी एन जी वाली टेम्पो, चमचमाती सड़कें और बिल्डिंग्स और लड़कियाँ, बेसिकली जो अपन दो हज़ार उन्नीस जी के आए वैसा तो दूर दूर तक नहीं होता है। डायरेक्टर ने कुछ ज़्यादा ही सोच लिया था कि दो हज़ार उन्नीस में हमारी अर्थ कुछ ऐसी दिखेगी। खैर, टेक्नोलॉजी इतनी अपग्रेड हो गई होती है यहाँ कि मैनकाइंड अब अर्थ के बाहर जाके अदर प्लैनेट्स को भी एक्सप्लोर कर सकते होते हैं। और यहाँ पर अब एनिमल्स और ह्यूमंस के क्लोन्स को भी टेक का यूज़ करके बिल्ड किया जा सकता होता है। मतलब जो एनिमल्स रियल लगते हैं वो बेसिकली एंड्रॉयड होते हैं, रोबोट्स। और सेम ह्यूमंस के साथ भी होता है। इन ह्यूमन क्लोन्स को मतलब एंड्रॉयड्स को रेप्लिकेंट्स बोला जाता है। यहाँ पर एक ऑर्गेनाइजेशन होती है, इसका नेम होता है the Tyrell corporation और इसके हेड का नेम होता है डॉक्टर एल्डन टायरल। इसी की कंपनी होती है ये, और यही ह्यूमन लाइक एंड्रॉइड्स बनाता है रेप्लिकेंट्स। इनको बोला गया है नेक्सस सिक्स रेप्लिकेंट्स। ये ऐसे रेप्लिकेंट्स होते हैं जो लगते एकदम ह्यूमन हैं, बट उनके पास ह्यूमन से ज़्यादा स्ट्रेंथ और एबिलिटी होती है। ये ज़्यादा स्मार्ट होते हैं, लेकिन इनको स्पेशली इसलिए बनाया होता है ताकि ये ऑफ वर्ल्ड मतलब अर्थ से बाहर जाके यूनिवर्स में एक्सप्लोर कर सकें। इनको एज अ स्लेवरी यूज़ किया जाता है, ऑर्डर्स दे के नौकरों की तरह। लेकिन फिर इन रेप्लिकेंट्स ने एक ब्लडी वॉर शुरू कर दिया था, जिसके बाद अर्थ पे इनको इलीगल घोषित कर दिया जाता है। और यहाँ की जो स्पेशल फोर्स पुलिस होती है, इन्हीं को एक्चुअली बोला गया है the blade runners. इनको ऑर्डर मिलता है कि आपको जहाँ पर भी कोई रेप्लिकेंट दिख जाए उसको वहीं ठोक देना, मतलब डायरेक्ट एनकाउंटर। और इस चीज़ को ये लोग मर्डर भी नहीं बोलते, ना ही एग्जीक्यूशन, ये बोलते हैं इसको रिटायरमेंट। मतलब रेप्लिकेंट का मर्डर कर दो और वो रिटायर हो जाएगा, ना कि एक्सपायर हो जाएगा। लेकिन अब प्रॉब्लम यहाँ ये आती है कि उन रेप्लिकेंट्स को पहचानना सबसे कठिन होता है, क्योंकि सेम ह्यूमन जैसे दिखते हैं वो। बहुत माइनर डिटेल्स होती हैं जिससे डिफरेंस पता किया जा सके कि वो रेप्लिकेंट है या ह्यूमन। तो ये पूरा सीन होता है इस मूवी में। और अब हम बात करते हैं इस मूवी के मेन प्लॉट की। एक्चुअली में प्लॉट बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है, जिस तरह मैं बताऊंगा सिर्फ उस वजह से। बाकी तो डायरेक्टर्स ने कसम खा के रखी है कि दिमाग का दही करना है इनको तो करना है।
सो मूवी के स्टार्ट में हमें एक आदमी को दिखाते हैं, इसका नेम होता है लियोन, और इसको एक रूम में बुला के इसका एक टेस्ट लिया जा रहा होता है जिसमें सामने वाला पर्सन अपनी मशीन का यूज़ करके इससे कुछ वियर्ड सिचुएशनल टाइप क्वेश्चन पूछता है। तो बेसिकली यहाँ पर ये हो रहा होता है कि ये जो मशीन है, ह्यूमंस इसी का यूज़ करके पता लगाते हैं कि सामने वाला पर्सन जिसका टेस्ट हो रहा है वो ह्यूमन है या फिर एक रेप्लिकेंट। तो इस सीन में भी यही चीज़ हो रही होती है, यही टेस्टिंग हो रही होती है, बट यहाँ पर लियोन मशीन ऑपरेटर पे गोलियों की बारिश कर देता है और वो मर जाता है और लियोन यहाँ से फरार हो जाता है। इसका मतलब ऑब्वियसली वो लियोन एक रेप्लिकेंट होता है। और अब हमें मूवी के मेन हीरो को दिखाते हैं, इसका नेम होता है रिक डेकर्ड। ये एक एक्स blade runner होता है और ये आराम से चाइनीज खा रहा होता है, बट इससे मिलने एक आदमी आता है, इसका नेम होता है एडवर्डो गैफ। इसके मूवी में रोल तो ज़्यादा नहीं है, बट इसका रोल मूवी में काफ़ी बड़ा है, एकदम एंड में समझ में आएगा जो भी बका मैंने। सो ये डेकर्ड को अपने साथ लेके एक हेड ऑफिस जाता है और यहाँ पर डेकर्ड से इसकी blade runner वाली जॉब पे इसको वापस आने के लिए बोला जाता है, इसको काम दिया जाता है, इसको बताया जाता है कि चार डेंजरस रेप्लिकेंट्स आवारा घूम रहे हैं, उनको ठोकाओ। सो पहले तो डेकर्ड इस काम के लिए मना करता है। एक्चुअली में इसको ये जॉब पसंद नहीं होती, ये अपनी लाइफ में कुछ और करना चाहता है, ना कि सिर्फ दूसरों को मारना, इसीलिए इसने जॉब छोड़ी थी फर्स्ट प्लेस पे। बट इसके पास यहाँ पर कोई ऑप्शन नहीं होता फिलहाल, इसको राज़ी होना पड़ता है। और इसको चारों रेप्लिकेंट्स के बारे में बताया जाता है। इसमें फर्स्ट वही लियोन था, सेकंड रॉय बेटी, ये रेप्लिकेंट्स के लीडर जैसा वर्क करता है, थर्ड जोरा और फोर्थ प्रिस। और डेकर्ड को इसका सीनियर बताता है कि अब रेप्लिकेंट्स और इम्प्रूव हो गए हैं, वो अब और ह्यूमंस की तरह बन गए हैं, वो ह्यूमंस की तरह फील कर सकते हैं और सोच भी सकते हैं। और इसका सीनियर डेकर्ड को सबसे पहले डॉक्टर टायरल के यहाँ भेजता है, क्योंकि इसके हिसाब से वहाँ पर एक न्यू जनरेशन की रेप्लिकेंट होती है। डेकर्ड को उसका टेस्ट करना होता है और पता लगाना होता है कि वो रेप्लिकेंट है कि नहीं। सो ये टायरल की बिल्डिंग जाता है और वहाँ आती है खूबसूरत महिला, इसका नेम होता है रेचल। यही होती है वो लेटेस्ट वर्जन वाली रेप्लिकेंट। और टायरल भी यहाँ आता है और डेकर्ड रेचल का टेस्ट लेना स्टार्ट करता है, इससे क्वेश्चंस पूछना स्टार्ट करता है, बट एक्चुअली में इसकी मशीन ये नहीं बता पाती कि वो रेप्लिकेंट है कि नहीं। वो बिल्कुल ह्यूमन जैसी ही होती है, उसके बात करने का तरीका सब कुछ। टायरल ये डेकर्ड को एक्सप्लेन भी करता है अकेले में, ये बताता है कि एक्चुअली में इसने रेचल के ब्रेन में किसी और ह्यूमन की मेमोरीज को ट्रांसफर कर दिया है, जिस वजह से ये रेचल को खुद नहीं पता होता कि वो एक रेप्लिकेंट है, वो दूसरे इंसान की मेमोरीज पे जी रही होती है और इसी वजह से उसका नेचर पूरे ह्यूमन जैसा लग रहा होता है। और यहाँ पर एक्चुअली डेकर्ड रेचल को देख के पिघल भी गया था, मैन will be man. और अब अगर आप सोच रहे हो कि रूल तो ये था कि किसी भी रेप्लिकेंट को जिंदा नहीं छोड़ना है, तो डेकर्ड ने रेचल को क्यों नहीं मारा? तो इसका पहले ही कहना था कि ये सिर्फ उन्हीं रेप्लिकेंट्स का एनकाउंटर करता है जो डेंजरस होते हैं, और रेचल डेंजरस नहीं होती। इसको टायरल ने स्पेशली इसीलिए बनाया था ताकि वो ह्यूमंस के बीच में रह सके और किसी को पता ही ना चल पाए कि वो एक रेप्लिकेंट है, इसीलिए डेकर्ड उसको नहीं मारता। खैर अब डेकर्ड उन चारों रेप्लिकेंट को वन बाय वन ढूंढना स्टार्ट कर देता है और इस साइड ये रेप्लिकेंट्स को ढूंढ रहा होता है और उस साइड रे बेटी वो टायरल को ढूंढ रहा होता है, क्योंकि हमें यह पहले बताया जाता है कि रेप्लिकेंट्स का जो लाइफ स्पैन होता है वो बहुत कम होता है, लगभग चार साल का। तो रे के यही क्वेश्चंस होते हैं, ये लोगों को मार के पता लगा रहा होता है कि आखिर इसको किसने बनाया, फिर इसको पता चलता है कि इसको डॉक्टर टायरल ने बनाया। सो ये अब उससे मिलने का प्लान करने लगता है और इसका सिर्फ एक ही क्वेश्चन होगा टायरल से मिलने के बाद कि आखिर इसका लाइफ स्पैन इतना कम क्यों है, इसको भी ह्यूमंस की तरह लॉन्ग लाइफ जीनी होती है।
खैर अब रेचल अकेले डेकर्ड से मिलने उसके घर आती है। इसको सिर्फ ये बताना होता है कि तुम जो सोच रहे हो कि मैं एक रेप्लिकेंट हूँ, मैं वो नहीं हूँ। लेकिन डेकर्ड यहाँ विद प्रूफ ये कंफर्म कर देता है कि रेचल एक रेप्लिकेंट है। एक्चुअली डेकर्ड ने रेचल की फाइल पढ़ ली थी जिसमें इसको पता चल गया था कि रेचल के माइंड में टायरल की भांजे की सारी मेमोरीज डाली गई हैं और इसको रेचल की सारी मेमोरीज के बारे में पता भी चल गया था। सो ये रेचल को उसी की मेमोरीज बता के प्रूफ कर देता है कि तुम एक रेप्लिकेंट हो और बेचारी का दिल टूट जाता है, टोटे टोटे हो जाते हैं यार। क्योंकि ऑब्वियसली अगर किसी को बताओ कि तुम्हारी ज़िंदगी भर की सारी मेमोरीज जो भी है तुम्हारे पास वो एक्चुअली तुम्हारी है ही नहीं, वो किसी और पर्सन की है, तो यार बुरा तो लगेगा ही। और रेचल नाराज़ होकर यहाँ से भाग जाती है और अब मूवी यहाँ से एक्शन की तरफ मोड़ लेती है क्योंकि डेकर्ड अब उन चारों रेप्लिकेंट्स को ढूंढ के मारने लगता है। ये सबसे पहले थोड़ा दिमाग लगा के प्रिस को ढूंढता है, ये ह्यूमंस के बीच में छुप के रह रही थी और डेकर्ड इसको शूट करके मार डालता है। और यहाँ पर लियोन भी आ जाता है, तो डेकर्ड और लियोन की अच्छी फाइट होती है, बट डेकर्ड को यहाँ पर रेचल आके बचा लेती है और ये घर वापस जाते हैं और रेचल अभी एक्सेप्ट भी कर लेती है कि हाँ ये है रेप्लिकेंट। और फिर ये दोनों काफ़ी क्लोज आ जाते हैं और फिर वही करते हैं जो आप सोच रहे हो। और इस साइड अब दो रेप्लिकेंट बचे होते हैं, जोरा एंड रॉय, और ये दोनों एक पर्सन सेबेस्टियन से मिलते हैं और ये उसको ब्लैकमेल करते हैं क्योंकि यही एक बंदा होता है जो रॉय को डॉक्टर टायरल तक पहुंचा सकता था और सेबेस्टियन को डर के मारे ऐसा करना पड़ता है। ये रॉय को लेके टायरल के पास ले जाता है और टायरल रॉय को देखते ही समझ जाता है कि वो एक रेप्लिकेंट है क्योंकि इसी ने इसको बनाया होता है। और रॉय सीधे टायरल से एक ही चीज़ बोलता है कि इसको मौत से डर लगता है, इसके लाइफ स्पैन को बढ़ा दो और कुछ नहीं। बट टायरल इसको सारे बायोलॉजिकल एंड टेक्नोलॉजिकल थ्योरीज बता देता है कि ऐसा करना पॉसिबल ही नहीं है, रेप्लिकेंट्स के लाइफ स्पैन को बढ़ाया ही नहीं जा सकता। और टायरल एक्चुअली ये देख के खुश था कि इसकी क्रिएशन रॉय इतनी ज़्यादा डेवलप कर गई होती है कि उसके ए आई माइंड में लाइफ और डेथ से रिलेटेड क्वेश्चंस आ रहे होते हैं। बट रॉय यहाँ टायरल को गुस्से में बेरहमी से मार डालता है क्योंकि इसको वो चीज़ नहीं मिलती जिसके लिए यहाँ आया था। और इस टाइम डेकर्ड को रॉय के अड्डे का पता चल जाता है, सो ये वहाँ जाता है और इसकी पहले जोरा से फाइट होती है और ये जोरा को मार डालता है। Then यहाँ रॉय आ जाता है और इसकी इससे भी काफ़ी अच्छी फाइट होती है। सो लास्ट में डेकर्ड यहाँ से भागने का सोचता है, मगर ये एक बिल्डिंग से लटक जाता है और रॉय के सामने ही गिर के मरने वाला होता है, लेकिन तभी रॉय इसका हाथ पकड़ लेता है और इसको ऊपर घसीट लेता है। इन शॉर्ट ये डेकर्ड की जान बचा लेता है और कुछ मस्त लाइफ से रिलेटेड डायलॉग्स मारता है। ये बोलता है कि इसकी छोटी ज़िंदगी सही मगर इसने अपनी पूरी ज़िंदगी में बहुत खूबसूरत चीज़ें देखी हैं, बहुत सारे मोमेंट्स हैं इसके पास एज अ मेमोरीज, लेकिन अब वो सारे मोमेंट्स, सारी यादें खो जाएंगी जिस तरह बारिश में हमारे आंसू खो जाते हैं। वाह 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 वाह। और ये बोल के रॉय मर जाता है। लेकिन अब फिर वही गैफ आपको याद होगा, वो यहाँ आके डेकर्ड से कुछ बोलता है कि वो ज़्यादा दिन नहीं जी पाएगी। सो डेकर्ड भाग के रेचल के पास जाता है कि वो सही है कि नहीं, हालांकि वो सही सलामत होती है। और डेकर्ड को ज़मीन में एक ओरिगामी देखने को मिलती है। ये एक जापानीज आर्ट होती है जो पेपर को फोल्ड करके बनाई जाती है। सो ये ज़मीन में पड़ी होती है और पूरी मूवी में बीच बीच में हमें दिखाया जाता था कि गैफ इस ओरिगामी को बनाया करता था, मतलब कि गैफ डेकर्ड के घर आया था और उसको पता चल गया था कि रेचल एक रेप्लिकेंट थी।
बट उसने उसको मारा नहीं था, उसने रेचल को जिंदा छोड़ दिया था, शायद ये सोच के कि वो वैसे भी मरने वाली है, ज़्यादा दिन जी नहीं पाएगी क्योंकि वो एक रेप्लिकेंट है, उसका लाइफ स्पैन कम होता है। लेकिन यहाँ पर एक्चुअली टायरल ने पहले ही डेकर्ड को बताया था कि रेचल एक स्पेशल रेप्लिकेंट है, बोला था न्यू जनरेशन, सो इसकी कोई भी एक्सपायरी डेट नहीं होती, इसके पास मजे का टाइम होता है लाइफ जीने का। और इसीलिए डेकर्ड यहाँ रेचल को अपने साथ लेके अपनी न्यू लाइफ स्टार्ट करने के लिए निकल जाता है और मूवी इसी पॉइंट में जाके ख़त्म हो जाती है। लेकिन ये वीडियो नहीं, अभी असली मज़ा स्टार्ट होगा क्योंकि मैं अब थ्योरीज पे बात करने जा रहा हूँ। सो इस मूवी की सबसे मेन थ्योरी जो निकल के आती है वो है कि डेकर्ड भी एक रेप्लिकेंट है। जी हाँ, मूवी रिलीज के बाद इस बात पे बहुत डिबेट हुई थी कि डेकर्ड एक रेप्लिकेंट है कि नहीं, बट कुछ टाइम बाद डायरेक्टर ने खुद ही बोल दिया कि हाँ डेकर्ड एक रेप्लिकेंट है। एक इंटरव्यू में डायरेक्टर साहब एक डायलॉग मारते हैं, if you do not understand even after watching the whole movie then you are a moron. सरल शुद्ध भाषा में इनका कहना था कि पूरी मूवी देखने के बाद भी अगर तुम नहीं समझे तो तुम चूते हो। तो मैं अब एक्सप्लेन करता हूँ कि आखिर कैसे डेकर्ड एक रेप्लिकेंट है। सो, सबसे ईजी वन, पूरी मूवी में हमें जब भी कोई रेप्लिकेंट दिखाया है तो हमेशा उसकी आईज में एक रेड आई इफेक्ट दिखाया गया है। रेप्लिकेंट्स की आई स्पेशली बनाई जाती थी, जस्ट लाइक एक आउल दिखाते हैं, एक एनिमल रेप्लिकेंट होता है ये, उसकी आईज भी रेड आई इफेक्ट दे रही होती है। और सेम एक सीन में जब डेकर्ड रेचल से बात कर रहा होता है तो उसकी आंखों में भी रेड आई इफेक्ट देखने को मिलता है, सेम रेचल की आंखों में भी होता है जैसे, हल्का सा ही सही बट ये प्रूफ कर रहा होता है कि डेकर्ड ह्यूमन नहीं है। और एक और प्रूफ है, हमें एक सीन में दिखाते हैं कि डेकर्ड को बीच बीच में ड्रीम्स आते हैं जिसमें ये यूनिकॉर्न को देखता है, और आपको वो लास्ट में ओरिगामी याद होगा तो वो पेपर आर्ट भी एक यूनिकॉर्न की थी जिसको गैफ ने बनाया था। तो बोला था मैंने गैफ का रोल काफ़ी बड़ा है, वो इसलिए क्योंकि गैफ को पता था कि डेकर्ड एक रेप्लिकेंट है और ज़्यादातर टाइम ये डेकर्ड के आसपास ही रहता था। जब डेकर्ड किसी रेप्लिकेंट को मारता था तभी अचानक से फुटेज खाने आ जाता था, और ऐसे ही और भी बहुत जगह हैं जहाँ ये फर्जी फुटेज खाने आ जाता था। सो बेसिकली इसका काम यही होता है कि इसको डेकर्ड के ऊपर नज़र रखनी होती है। और डेकर्ड ने रेचल से एक बार बोला था कि उसने तुम्हारी फाइल पढ़ी है जिसमें रेचल की मेमोरीज लिखी थी। सो सेम गैफ ने भी डेकर्ड की फाइल पढ़ी होगी जिस वजह से इसको डेकर्ड की सारी मेमोरीज पता होंगी। इसीलिए स्पेसिफिकली इसने यूनिकॉर्न का ओरिगेमी डेकर्ड के लिए बनाया था क्योंकि यूनिकॉर्न ही डेकर्ड के ड्रीम्स में आते थे। और भी चीज़ें हैं यहाँ पर जो प्रूव करती हैं ये बात, जस्ट लाइक हमें बताया गया था कि रेप्लिकेंट्स ह्यूमन से ज़्यादा स्ट्रांग होते हैं और डेकर्ड जिस तरह उन रेप्लिकेंट्स को ढूंढता है और फिर उनको मारता है वो कोई नॉर्मल ह्यूमन बीइंग नहीं कर सकता। इवन लास्ट में रॉय डेकर्ड की उंगलियां तोड़ देता है, बट स्टिल डेकर्ड अपनी उंगलियों का प्रॉपर यूज़ करके बिल्डिंग के ऊपर चढ़ जाता है, which is totally not natural. So ये यहाँ प्रूफ होता है कि डेकर्ड भी एक रेप्लिकेंट है। ये एकदम रेचल की तरह होता है, इसके माइंड में किसी और की मेमोरीज डाल दी गई होती हैं, इसी वजह से इसको कोई आइडिया नहीं होता कि ये खुद एक रेप्लिकेंट है। और स्टार्ट में भी जब इसको अपनी जॉब पे बुलाते हैं तो इसका सीनियर बोलता है कि तुम स्पेशल हो, सिर्फ तुम ही इस काम को कर सकते हो। तो वो भी जानता था कि एक रेप्लिकेंट ही दूसरे रेप्लिकेंट को मार सकता है, बट स्टिल बहुत से लोग इस थ्योरी पे बिलीव नहीं करते कि डेकर्ड एक रेप्लिकेंट है। लोगों की छोड़ो, जिस एक्टर ने डेकर्ड का रोल किया है उन्होंने भी एक इंटरव्यू में बोला था कि वो इस थ्योरी पे बिलीव नहीं करते, उनके हिसाब से डेकर्ड एक ह्यूमन बीइंग है। तो डायरेक्टर बोल रहा है कि वो रेप्लिकेंट है और एक्टर बोल रहा है कि वो नहीं है। ये सब मिलकर हमें पागल बना रहे हैं, डैश डैश डैश। तो अब लास्ट क्वेश्चन आता है कि आखिर रॉय ने डेकर्ड को क्यों बचाया था। तो इसकी भी थ्योरीज वही है कि पूरी मूवी में रॉय ने सिर्फ ह्यूमंस की ही जान ली होती है, बट लास्ट मोमेंट में इसको पता चल गया था कि डेकर्ड एक रेप्लिकेंट है, इसीलिए इसने इसकी जान बचा ली। और अदर थिंग कि रॉय कोई बुरा एंड्रॉयड नहीं था, उसको बस अपने सवालों के जवाब चाहिए थे। बट जब लास्ट तक उसके हाथ में कुछ नहीं आया तो वो काफ़ी टूट गया, इसीलिए वो सेंटी वाली लाइफ डेथ की बातें करने लगा था और इसीलिए शायद उसने सोचा कि बेचारे को मार के क्या फ़ायदा, सो ये डेकर्ड को बचा लेता है और अपनी आखिरी सांसें गिन लेता है। और एक्चुअली मूवी में ये मैटर नहीं करता कि डेकर्ड रेप्लिकेंट है कि नहीं। जो पूरी मूवी का मेन पर्पस था इसका, जो मेन मैसेज देना चाहती थी ये मूवी, वो बहुत डीप होता है कि नियर फ्यूचर में अगर ऐसा कुछ हुआ तो कैसा फील होगा आपको कि आपको पता ही ना हो कि सामने वाला पर्सन ह्यूमन है कि नहीं। नेचर ऑफ ह्यूमैनिटी पूरी तरह ख़त्म हो जाएगी तो आप क्या करोगे। यहाँ तक कि रे बेटी जैसे एंड्रॉइड्स ह्यूमंस को बताएंगे कि लाइफ और डेथ कितनी हार्ट ब्रेकिंग चीज़ होती है। खैर ये वीडियो यहीं एंड होती है। मूवी के सेकंड पार्ट की भी वीडियो मैं बनाऊंगा, वो भी अच्छी है बट थोड़ी हट के है, ऑब्वियसली पैंतीस साल का डिफरेंस है। तो अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay tuned and bye bye.